नमश् specially दोस्तो मैं डॉक्टर सन्जय कुमार ग्रेलु इलाज देखे 100% साटीक इलाज देखे mery video नमश् specially दोस्तो मैं डॉक्तर सन्जय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ अर्वेदि कुप्चार घ्रेलू उपाई आपके घर से ही आज मैं आपको बताऊंगा सटी कुपाई जवान लड़कों के बारे में जो जवानी की देलीज पर हैं और उनको एक प्राबलम आती है अधिकांश बहुत लोगों को आती है सपन दोश सपन दोश ये होता है रातरी में जब वो सोते हैं और इसमें मैं थोड़ा खान पीन बताऊंगा गरम चीजों का इस्तमाल कम करें कोई भी गरम चीज से बचें जैसे की ड्राइफ फूट्स वगएरा और गरम तेज मसालों से बचें इससे आपका ये सपन दोश जो होता है ये बंद हो जाएगा वैसे कोई बिमारी नहीं होती है अगर किसी को ज़्यादा हो रहा है तो फिर बिमारी है और जो मैं आपको पाए बताने जा रहा हूं बिल्कुल सटी को पाए है आप लिजीयेस में अनार का छिलका होता है अनार के छिलके को पीस लिजीए और ये पाँच गिराम सुबा पाँच गिराम शाम को ताजे पानी के साथ लें और ये जो सपन दोश की समस्या है jsिनको ज़्यादा प्रब्लम नहीं है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी अगर किसी को बिमारी है या जैसे की पतलापन आ गया बहुत जादा तो वो भी कर सकते हैं इसको लेकिन आपको गरम चीजों से बचना है ड्राइ फूट गरम मसाले और साधा भोजन ले और भार की चीजे जैसे जंग फूट वगरा ना ले इससे बचे हैं जिनको सपंदोश ह और यह जो मैंने अभी आपको जो पाय बता है बिल्कुल सटी को पाय है पानी से लेना है ताजे और पांच-पांच गिराम सुबह शाम लेना है और इसको कंटीनियू ले सकते हैं कोई साइड इफेक्ट नहीं हैं कभी तक भी आप ले सकते हैं पांच मेने छे मेने आठ मेन बिल्कुल आपको इसमें परिशानी से निजात पाएंगे और आप बिल्कुल स्वस्त रहेंगे इसी के साथ मैं आग्या चाहता हूँ नमस्का नमस्का दोस्तों मैं डाक्टर संजे कुमार लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए कमेंट्स कीजिए मैं आपको जवाब दूँगा देखें मेरे अरवेदी कुपाई घरेलू पाई सटी कुपाई आपके लिए दोस्तों